ये तो सच मुझ में गजब हो गया दोस्तों जिस तरीके से प्रियंका चाहर चौधरी और अंकित गुपता को वीकेंड के वार पे कंटिनूसली डाट पिटती है या कंटिनूसली जिस तरीके से उन्हें जो है मुद्दों में घसीटा जाता है अब जनता ने डिसाइड कर लि किया है लिंक डिस्क्रिप्शन में है यह बात तो हम सभी जानते हैं कि प्रियंका चाहर चौधरी और अंकित गुपता दोनूं ही जनता के फेवरेट्स हैं और ऐसे में जनता ने ये बात अच्छे तरीके से जान ली है कि प्रियंका और अंकित को टार्गेट करो और टीर प को हासिल करो दोस्तों आपको बता दू तो कल के बिग बॉस के एपिसोड में यानगी वीकेंड के वार में हमने देखा कि भायजान सल्मान खान ने जो है उस मुद्दे को उठाया जो कि बिग बॉस ने ऑलरेड़ी उठाय था बिग बॉस में राशन टास्क ना करके निमरि बढ़क पड़ी और कल से लेकर आज तक शोशल मीडिया पर बैक टो बैक हैश्टाइग चल रहे हैं चाहे वो अंकित के नाम के हो चाहे इन दोनु के नाम के हो प्रियंकित के नाम के हो जिया जनता आडोर्स प्रियंकित इस तरीके का एक हैश्टाइग चल रहा है और उनके साथ किस तरीके की नाइनसाफी चल रही है बिक बॉस के घर में इसके बारे में भी बात कर रहे हैं। वैसे आपको बता दो दोस्तों तो सलमान सहाब ने कल के दिन अंकित को सुस्त और ये सारी बाते तो कहीं लेकिन मुझे समझ में नहीं आता कि उन्होंने अप्रिशेट क्यों नहीं करा जिस तरीके से उन्होंने साजित की तरफ अपनी दोस्ती का कर्ज अदा किया नमक का या फिर अगर बात की जाए तो शिव को एक nomination का बहुत अच्छा दे कर कि भई आप किसको nominate करना चाते हो वो बात या फिर अगर देख लीजे कि उनके संचालन की अगर बात की जाए तो जहां पर हम सब को बताए कि Big Boss का संचालन फैद नहीं होता है वहीं खेल के perspective पे यहां प मुझे जैसी पता लगी बात मैंने कहा तुरंक इस पर वीडियो बना दो अब इस पर आपको क्या है कहना कॉमेंट करके मुझे ज़रूर बताना और बने रहो चैनल के साथ देखते रहो टैली घजाना मुझे एजाज़त दो इसी तरीके की चटपटी खबरे बताता रहोंगा बाइ बाइ